मैं दिल्ली की जनता के बीच में जाऊँगा, घर घर जाऊँगा, मैं एक एक घर में जाऊँगा और उनको बताऊँगा कि किस तरह से इन्होंने किया है, आपकी पावर को छीना है। Kejriwal छोटी चीज है, जनता बड़ी चीज है। एक एक आदमी की, दिल्ली की एक एक आदमी की पावर को छीना है, उसके जनतांत्रिक अधिकार को छीना है। जनता जिंदा कैसे रहेगी? इस तरह की अगर तानाशाही आ, आ जाएगी तो जनता जिंदा कैसे रहेगी? उनके लिए काम कौन करेगा?
दिल्ली की जनता ने जिस आम आदमी पार्टी को दो बार प्रचंड बहुमत देकर जिताया है, उस आम आदमी पार्टी की सरकार के पास क्या कोई powers नहीं है? यही सवाल एक बार फिर दिल्ली की राजनीति में अहम बन गया है। क्या नया Ordinance लाई है बीजेपी की केंद्र सरकार, जिससे उसके ऊपर तानाशाही, कायरता और सुप्रीम कोर्ट की अवमानना के आरोप लग रहे हैं? ये सारे सवाल मेरे मन में हैं और ज़ाहिर है आपके मन में भी होंगे। तो आइए इन सभी सवालों के जवाब ढूंढते हैं सरल शब्दों में NCDECODES के इस वीडियो में। 11 महीने से जारी किसान आंदोलन की आखिरकार जीत हुई है।
एलपीजी सिलेंडर पचास रुपए और महँगा हो गया है।
बिहार की राजनीति में बड़ा फेरबदल देखने को मिल रहा है।
मैरिटल रेप पे कोर्ट का ये बयान।
दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं arvind kejriwal. केंद्र शासित या यूनियन टेरिटरी होने का मतलब है कि यहाँ एक लेफ्टिनेंट गवर्नर होता है जो केंद्र सरकार का नुमाइंदा होता है। दिल्ली के lg हैं vk saxena. तो arvind kejriwal और vk saxena में सरकार के कामकाज को लेकर बहस लंबे समय से चल रही है। बहस मतलब यह कि कौन सी पावर किसके पास रहेगी, किस अधिकारी का ट्रांसफर या पोस्टिंग किसके साइन करने पर होगा, वगैरह वगैरह। तो arvind kejriwal गए थे सुप्रीम कोर्ट और कोर्ट से कहा था कि हमको सारी पावर दे दी जाए। 11 मई को सुप्रीम कोर्ट ने फैसला भी दिया और कहा कि सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर, पब्लिक और लैंड के मामलों के अलावा सर्विसेज के सब मामलों में पावर रहेगी चुनी हुई आम आदमी पार्टी की सरकार के पास और lg जो हैं वो दखल अंदाजी इसमें नहीं करेंगे। आपके लिए बड़ी जीत थी। Kejriwal ने इसके बाद कहा था कि वो अब दिल्ली का विकास बिना दबाव के कर पाएँगे, बिना powers के वो ऐसे थे जैसे उनके हाथ बांधकर उन्हें नदी में फेंक दिया गया हो। लेकिन आम आदमी पार्टी की ये खुशी ज्यादा दिन तक रही नहीं। शुक्रवार 18 मई को BJP की केंद्र सरकार एक Ordinance यानी अध्यादेश ले आई और आम आदमी पार्टी से सारी powers छीनकर वापस lg को दे दी। अब आगे बढ़ने से पहले ये जान लीजिए कि Ordinance होता क्या है। Ordinance यानी अध्यादेश संविधान के आर्टिकल 123 के तहत देश के राष्ट्रपति के द्वारा लाया गया एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर होता है, जिसकी मान्यता एक कानून के बराबर होती है। पर ये Ordinance एवं ही नहीं ला सकते हैं, ये सिर्फ तभी लाया जा सकता है जब दोनों हाउसेज में से एक सेशन में ना हो। तो ये एक इमरजेंसी पावर है सरकार के पास। हाँ, तो Ordinance ला दिया गया। इसमें हुआ ये कि GNCTD एक्ट यानी government of NCT Delhi act में अमेंडमेंट किए गए और एक national capital civil service authority यानी NCCSA नाम की कमेटी बना दी गई, जो कि अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग के सुझाव lg को देगी और आखिरी फैसला इस पर lg ही लेंगे। मतलब बैक टू स्क्वायर वन वाली सिचुएशन आ गई है।
सुप्रीम कोर्ट के फैसले की अवमानना के आरोप भी केंद्र सरकार पर लग रहे हैं और कहा जा रहा है कि बीजेपी सरकार और दिल्ली के LG कोर्ट को भी नहीं मानते हैं। इस अथॉरिटी के मुखिया तो दिल्ली के सीएम arvind kejriwal ही होंगे, मगर उनके साथ इस अथॉरिटी में दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी और GNCTD के होम सेक्रेटरी भी होंगे। अब सोचिए कि ये दोनों नुमाइंदे किसके हैं? यस, केंद्र सरकार यानी बीजेपी सरकार के। इस Ordinance ने GNCTD एक्ट के सेक्शन 45 ए से 45 एम में एक नया पार्ट 4 ए शामिल किया है, जिसमें 13 प्रोविजंस हैं। तो इस अथॉरिटी के मुखिया तो arvind kejriwal ही हैं, लेकिन वो इसमें एक माइनॉरिटी की तरह से हैं, कुछ खास powers उनके पास हैं नहीं, क्योंकि इसमें ऐसे प्रावधान भी हैं कि Kejriwal की गैर मौजूदगी में भी जो दो लोग अथॉरिटी में हैं वो ट्रांसफर पोस्टिंग से जुड़े अपने सुझाव LG को भेज सकते हैं। इस Ordinance का विरोध इसलिए भी हो रहा है क्योंकि फाइनल कॉल तो LG का ही है, ये अथॉरिटी तो सिर्फ सुझाव देगी, फाइनल साइन तो LG ही के होंगे। ये है पूरा मामला जिसकी वजह से दिल्ली की जनता ने जो सरकार चुनी है वो अपने आप को लाचार बता रही है। अब सवाल ये उठता है कि आगे क्या होगा। आम आदमी पार्टी ने कहा है कि वो इस अध्यादेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जाएगी। इसके लिए हाल ही में Kejriwal बिहार के मुख्यमंत्री nitesh kumar और डिप्टी सीएम tejaswi yadav से दिल्ली में मिले और कहा कि अगर विपक्षी दल मिलकर संसद में इसका विरोध करेंगे तो ये 2024 का सेमीफाइनल हो जाएगा। तो अब आने वाले दिनों में देखना है कि सेमीफाइनल हुआ तो कौन जीतेगा और दिल्ली वर्सेस LG के इस मैच में क्लीन बोल्ड कौन होगा। मैं हूं सत्यम, आप देख रहे थे NCDECODES। ऐसे और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए newsclick.in के यूट्यूब चैनल को और हमें Facebook, Twitter, Instagram पर फॉलो कीजिए। शुक्रिया।